हेलो गाइस, हमारे यूट्यूब चैनल कॉमर्स लाइव पर आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। और आज हम लोग बात करेंगे सीसीएस से संबंधित जो भी जानकारी है आज की न्यूज़पेपर में। तो देखिए आज का जो न्यूज़पेपर है उसमें क्या जानकारी आई है। दो घंटे के पेपर की तैयारी, परीक्षा समिति लेगी फैसला। देखिए दो घंटे का के पेपर के बारे में जो है यूनिवर्सिटी विचार कर रही है कि तीन घंटे का जो पेपर है वो तीन घंटे का ना कराकर दो घंटे का करा दिया जाए। तो देखिए उसी से संबंधित आज जानकारी आई है आज का जो न्यूज़पेपर है उसमें। तो देखिए जानकारी यहाँ पे क्या है, सीसीएस से संबंधित कॉलेजों में परीक्षा पूरी कराने को लेकर विश्वविद्यालय प्रशासन ने प्रस्ताव तैयार कर लिया है। फाइनल ईयर की परीक्षा चार पालियों में कराने और बाकी परीक्षाओं की अवधि तीन घंटे की बजाय दो घंटे करने को लेकर मंगलवार को कैंपस में जो परीक्षा समिति की ऑनलाइन बैठक बुलाई गई है, जिसमें बीए, बीएससी, बीकॉम के पेपर की भी मीटिंग रखी जाएगी। इनके बारे में भी डिस्कशन होगा। इनके सवाल कैसे घटाए जा सकते हैं, पेपर दो घंटे की अवधि के किस तरह से किए जाएँगे, इन सबको लेकर आज निर्णय होगा। ठीक है, तो ये आज की महत्वपूर्ण न्यूज़ थी। उसके बाद दूसरी जो इसमें महत्वपूर्ण न्यूज़ है वो है प्रैक्टिकल को लेकर। आज जो डिस्कशन होगा वो प्रैक्टिकल को लेकर भी होगा कि जो प्रैक्टिकल है वो किस प्रकार से कंप्लीट कराए जा सकते हैं। देखिए यहाँ पे जो न्यूज़ है वो है प्रैक्टिकल से संबंधित। प्रैक्टिकल और दूसरे मुद्दों पर भी, जो दूसरे अदर जो भी टॉपिक है उन पर भी डिस्कशन होगा। मंगलवार को होने वाली परीक्षा समिति की बैठक कई बिंदुओं को लेकर महत्वपूर्ण है। इसमें प्रैक्टिकल कराने को लेकर भी चर्चा होगी, आखिर किस तरह से प्रैक्टिकल निपटाए जाएँगे। उसके बाद देखिए तीसरी जो इसमें न्यूज़ है कि अभी जो है मूल्यांकन होना बाकी है। जो पेपर हो चुके कंप्लीट, अभी तक उनकी कॉपियाँ चेक नहीं हो पाई हैं, तो उसके लिए भी समिति तैयार की गई है कि कॉपियाँ कैसे चेक होंगी। इसके लिए मेरठ मंडल और सहारनपुर मंडल में जो ग्रीन जोन है वहाँ पर कॉपियाँ चेक होंगी। ठीक है, इसके बारे में न्यूज़ है। लेकिन ऐसा नहीं है कि जो कॉपियाँ है, देखिए सबसे लास्ट में दिया गया है, विश्वविद्यालय ने घर से मूल्यांकन करने, यानी कि कुछ लोग सोच रहे थे शायद जो कॉपियाँ है वो घर पर भी चेक हो सकती हैं, लेकिन विश्वविद्यालय ने घर से मूल्यांकन करने का कोई विचार नहीं किया है। ठीक है कि मूल्यांकन आप अपने घर से नहीं कर सकते हैं, आपके घर पे कॉपियाँ नहीं पहुँचाई जाएँगी। जो भी फैकल्टी, जो भी शिक्षक हैं यूनिवर्सिटी के, वो घर से कॉपी चेक नहीं कर सकते हैं। जो ग्रीन जोन है सिर्फ और सिर्फ उन्हीं एरिया में कॉपी चेक होंगी। ठीक है, उसके बाद देखिए ये तो थी अमर उजाला की न्यूज़। अब हम लोग चलते हैं दैनिक जागरण में। देखिए दैनिक जागरण में क्या न्यूज़ है।
इसमें भी यही न्यूज़ है कि किस तरह से प्रश्न पत्रों को छोटा बनाया जाए। देखिए मैं एक बार यहाँ पर अंडरलाइन कर देता हूँ, प्रश्न पत्र होंगे छोटे, चार पालियों में होगी परीक्षा। इसमें भी वही बात है कि जो प्रश्न पत्र है वो छोटे होने का मतलब यह है कि कैसे तीन घंटे के पेपर को दो घंटे के पेपर में कन्वर्ट किया जाए। उसके बाद देखिए यहाँ लंबे होते लॉकडाउन के चलते चौधरी चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय के समक्ष परीक्षा कराने को लेकर चुनौती बनी हुई है। इसे देखते हुए विश्वविद्यालय प्रश्न पत्र छोटे करने जा रहा है। सीसीएस में करीब पचास परसेंट जो है परीक्षाएं कंप्लीट हो चुकी हैं, पचास परसेंट अभी पेंडिंग है, लगभग तिरानवे पेपर जो है परीक्षाएं अभी शेष हैं। तो यही है इसमें भी कि किस तरह से दो घंटे का जो पेपर, तीन घंटे वाला जो पेपर है उसे कैसे दो घंटे में कन्वर्ट किया जाए। तो उसके लिए क्या होगा कि जो परीक्षा केंद्र होंगे वहाँ पर मौखिक निर्देश दिए जाएंगे बच्चों को, स्टूडेंट को, कि आपको किस तरह से पेपर कंप्लीट करना है, क्योंकि जो पहले से पेपर तैयार हैं वो तीन घंटे वाले हैं, तो वही पेपर दो घंटे के किस तरह से तैयार होंगे इस पर डिस्कशन होगा। और उसके बाद जो न्यूज़ है इसमें वो यही है कि जो अंतिम वर्ष है, जो फाइनल ईयर है, उन बच्चों के एग्ज़ाम सबसे पहले कंप्लीट कराए जाएंगे। ठीक है गाइस, तो ये थी आज की न्यूज़। ठीक है गाइस, तो आपको क्या करना है, सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है एंड अपने फ्रेंड को शेयर जरूर कीजिएगा। ठीक है guys, thanks for watching, please like and subscribe जरूर करिएगा।